जय श्री कृष्णा। भक्तजनों, आज अध्याय 5 का भाग 17 प्रारंभ होने जा रहा है और पिछले भाग 16 में हमने जाना कि जो ज्ञानी व्यक्ति है वह इंद्रिय सुख की ओर आकृष्ट नहीं होता और जिनके मन एकत्व तथा समता में स्थित है उन्होंने जन्म तथा मृत्यु के बंधनों को पहले ही जीत लिया है। श्री कृष्ण अर्जुन से आगे कहते हैं कि जो व्यक्ति न तो प्रिय वस्तु को पाकर हर्षित होता है और न ही अप्रिय को पाकर विचलित होता है और जो स्थिर बुद्धि है और भगवत विद्या को जानने वाला है, वह व्यक्ति ही ब्रह्म में लीन रहता है। ऐसा मुक्त मनुष्य भौतिक इंद्रिय सुख की ओर आकृष्ट नहीं होता, अपितु सदैव समाधि में रहकर अपने अंतर में आनंद का अनुभव करता है। श्री कृष्ण आगे अर्जुन से कहते हैं कि बुद्धिजीवों में कर्म के फलों को भोगने की इच्छा इतनी प्रबल होती है कि ऋषियों और मुनियों तक के लिए कठोर परिश्रम के बावजूद ऐसी इच्छाओं को वश में करना कठिन हो जाता है। जो भगवत भक्त कृष्ण चेतना में निरंतर भक्ति करता है और आत्म साक्षात्कार में सिद्ध होता है, वह शीघ्र ही मुक्ति प्राप्त करता है। आत्म साक्षात्कार का पूर्ण ज्ञान होने से वह निरंतर समाधिस्थ रहता है। ऐसा ही उदाहरण Bhagwat Geeta में भी दिया गया है कि मछली, कछुआ और पक्षी केवल दृष्टि, चिंतन और स्पर्श से अपनी संतानों को पालती है। हे अर्जुन, मैं भी उसी तरह करता हूँ। मछली अपने बच्चों को केवल देखकर बड़ा करती है, कछुआ केवल चिंतन द्वारा अपने बच्चों को पालता है और कछुआ अपने अंडे स्थल में देता है और स्वयं जल में रहने के कारण निरंतर अंडों का चिंतन करता रहता है। इसी प्रकार भगवत भक्त भगवत धाम से दूर स्थित रहकर भी भगवान का चिंतन करके कृष्ण के धाम पहुंच सकता है। आगे श्री कृष्ण अर्जुन को बताते हैं कि किस योग विधि से मनुष्य समस्त प्रकार के भय तथा क्रोध से रहित हो जाता है और परमात्मा की उपस्थिति का अनुभव भी करता है। श्री कृष्ण कहते हैं कि समस्त इंद्रिय विषयों को बाहर करके दृष्टि को बोहों के मध्य में केंद्रित करके प्राण तथा अपान वायु को नथुनों के भीतर रोककर और इस तरह मन, इंद्रियों और बुद्धि को वश में करके जो मोक्ष को लक्ष्य बनाता है वह योगी इच्छा, भय और क्रोध से रहित हो जाता है और जो निरंतर इस अवस्था में रहता है वह अवश्य ही मुक्त हो जाता है। यह पांचवा अध्याय कृष्ण भावनामृत की जिसे कर्म योग कहते हैं, व्यवहारिक व्याख्या है। यहाँ पर इस प्रश्न का भी उत्तर दिया गया है कि कर्म योग से मुक्ति किस तरह प्राप्त होती है। श्री कृष्ण कहते हैं कि मनुष्य माया पर प्रभुत्व जताने की इच्छा से ही माया के संपर्क में आता है और यही उसके कष्टों का कारण भी है। कृष्ण भावनामृत में अष्टांग योग पद्धति का स्वयं में अभ्यास होता है, क्योंकि इससे अंतिम लक्ष्य की पूर्ति होती है। अष्टांग योग की आठ विधियां हैं: यम, नियम, आसन, प्राणायाम, प्रत्याहार, धारणा, ध्यान तथा समाधि। भक्तजनों, छठे अध्याय में योग के विषय में विस्तृत व्याख्या की गई है और पांचवें अध्याय के अंत में जो इसका प्रारंभिक विवेचन दिया गया है। इस प्रकार श्रीमद् भगवद गीता के पंचम अध्याय कर्म योग अर्थात कृष्ण भावना भावित कर्म का भक्ति वेदांत पूर्ण होता है। अब छठे अध्याय भाग अठारह में हम जानेंगे कि जो पुरुष अपने कर्म फल के प्रति अनासक्त है और जो अपने कर्तव्य का पालन करता है वही संन्यासी और असली योगी है। वह संन्यासी और योगी नहीं हो सकता जो न तो अग्नि जलाता है और न ही किसी प्रकार का कर्म करता है। सभी भक्तजनों से मेरी गुजारिश है कि इस चैनल को यदि आप नए हैं तो सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर करें और मुझे आगे और वीडियो बनाने की प्रेरणा दें। जय श्री कृष्णा।